हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, अगर आपने मेरे YouTube चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है तो नीचे दिए हुए गए रेड बटन पर जल्दी से क्लिक कर लीजिए और जुड़ जाइए द अकेडमी प्लस फैमिली से। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा एंड तक देखें सो that कि आपको हर एक बात अच्छे से समझ में आए। आप यहाँ पर देख सकते हैं, किसी स्टूडेंट ने मुझसे सवाल किया था कि smartphone पे VIRTUAL LAB कैसे परफॉर्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसी सवाल का जवाब ढूंढते ढूंढते मैं लाया हूँ आपके लिए ये शानदार वीडियो, जिसमें हम बात करेंगे एक ऐसी ऐप की जिसमें हम simulation परफॉर्म कर सकते हैं घर बैठे अपने android फ़ोन से। तो दोस्तों, ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए है जो बीटेक कर रहे हैं या फिर अपना डिप्लोमा कर रहे हैं, और अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको ओपन करना है गूगल प्ले स्टोर और यहाँ पर आपको टाइप करना है सर्किट simulation ऐप। तो आपके सामने बहुत सारी ऐप डिस्प्ले हो जाएंगी। आपको डाउनलोड करना है इलेक्ट्रिक सर्किट स्टूडियो, जो सेकेंड नंबर वाली ऐप है, ब्लू रंग का बैकग्राउंड है, तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है तो मैं इसको डायरेक्टली ओपन कर लेता हूँ। ये ओपन हो रहा है। तो दोस्तों, एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है, आप देख सकते हैं कि ये इसका इंटरफेस है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको चेक करना है लिस्ट ऑफ experiments जो आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो आपको टॉप साइड में राइट में यहाँ पर एक बॉक्स दिख जाएगा जहाँ पर आई प्लस और इक्वल टू का सिंबल है इस बॉक्स के अंदर, तो इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ practicals दिख जाएंगे। तो इन सभी experiments को आप इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ रेसिस्टर कलर कोड। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूँ, रेसिस्टर के अंदर होती है कलर कोडिंग, जिसके थ्रू हम मालूम कर सकते हैं उसका एग्जैक्ट वैल्यू। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, थ्री बैंड मिल जाएगा, फोर बैंड मिल जाएगा, फाइव बैंड और नीचे है सिक्स बैंड। तो इस तरीके से आप किसी भी रेसिस्टर का वैल्यू फाइंड कर सकते हैं easily. Now try to understand most important point. For example, आपके पास थ्री बैंड का कोई भी रेसिस्टर है, तो इस केस में आपको उसकी वैल्यू कैसे फाइंड करनी है। लेट्स से कि जो फर्स्ट डिजिट है, ठीक है, उसका जो कलर है वो है ग्रीन, ओके फाइन, और जो सेकंड डिजिट है उसका कलर है ऑरेंज, और जो मल्टीप्लायर है वो है आपका रेड। तो उसका वैल्यू क्या होगा? तो दोस्तों, आप नीचे देख सकते हैं रेसिस्टेंस का वैल्यू निकल चुका है automatically 5.3 kilo ohm. Now for example, if you want to make a circuit of half wave rectifier, if you recall the circuit, you will get to know that how many components are required to make this circuit. तो दोस्तों, यहाँ पर सर्किट बनाने से पहले आपको मालूम होना चाहिए कि उसका सर्किट डायग्राम कैसा होता है और कौन-कौन से कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं।
तो चलिए दोस्तों सर्किट बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको नीचे देखना है, बिल्कुल बॉटम में। बॉटम में यहाँ पर आपको सिंबल्स मिल जाएंगे। तो आपको लेफ्ट में इस तरीके से मूव करना है और आपको बहुत सारे कंपोनेंट्स यहाँ पर दिख जाएंगे, उनका सिंबल्स आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर चाहिए एक एसी सोर्स। तो इस तरीके से आपको क्लिक करना है और आपका यहाँ पर एसी सोर्स डिस्प्ले हो जाएगा। तो एसी सोर्स के बाद हमको यूज़ करना है डायोड। तो डायोड पर क्लिक करें यहाँ पर और डायोड आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा। इसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद इसकी लोकेशन को फिक्स करना है और यहाँ पर एक सिंबल आपको मिल जाएगा रोटेट का, तो इसको रोटेट आप कर सकते हैं इस पर क्लिक करने के बाद। तो इसको हम कनेक्ट करने जा रहे हैं फॉरवर्ड बायस में, तो फॉरवर्ड बायस में ये हो चुका है। इसके बाद हमको यूज़ करना है एक लोड। तो लोड के लिए हम ले लेते हैं एक रेसिस्टर और रेसिस्टर हमको यहाँ से मिल जाता है। रेसिस्टर की पोजीशन आप यहाँ पर फिक्स कर सकते हैं। इस सिंबल का आप दोबारा से यूज़ करें रोटेट का, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फिक्स हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सर्किट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। नीचे का जो कनेक्शन है वो आपको कैसे बनाना है, वायरिंग कैसे कंप्लीट करनी है, इसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर लेफ्ट साइड में बिल्कुल नीचे बॉटम में यहाँ पर आपको एक पेंसिल मिल जाएगी। पेंसिल से आप वायर ड्रॉ कर सकते हैं। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको दोबारा यहाँ पर क्लिक करना है तो वायर आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगा, वो क्रिएट हो रहा है यहाँ पर। इस तरीके से आप पूरा का पूरा एक सर्किट कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना आसान है इसको यूज़ करना, आप अपने हिसाब से सर्किट बना सकते हैं। तो यहाँ पर हाफ वेव रेक्टिफायर का सर्किट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब सिर्फ लास्ट में हमें यूज़ करना है ग्राउंड। तो ग्राउंड पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो इसकी पोजीशन को आप यहाँ पर इसको फिक्स कर दें। तो अभी हमारा सर्किट पूरा कंप्लीट हो चुका है फाइनली। अब आपको सिर्फ रन करना है इसको। तो रन करने के लिए आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर एक आपको एरो का सिंबल मिल जाएगा, राइट साइड में एक ट्रायंगल मिल जाएगा छोटा सा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा रन का, लेकिन अभी इसको रन नहीं करना है दोस्तों। सबसे पहले आपको वैल्यूज़ को देखना है। तो दोस्तों आप में से कई लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि इनकी वैल्यू कैसे फिक्स करनी है, जो भी कंपोनेंट हमने यूज़ किए हैं, लेट्स से डायोड है और यहाँ पर लोड है और एसी सोर्स है, तो इनका वैल्यू कैसे हम असाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत सिंपल है। लेट्स से कि आपको जो लोड है उसका वैल्यू आपको चेंज करना है, वेरी करना है। तो दोस्तों बहुत आसान है, जिस भी कंपोनेंट का आपको वैल्यू चेंज करना है सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ रेसिस्टर पर, उस पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिल जाएगा, अल्फ़ाबेट ई लिखा हुआ है, तो इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा रेसिस्टर पहला ऑप्शन, और दूसरा है रेसिस्टेंस वन किलो ओम।
तो जैसे ही मैं रेसिस्टेंस वन किलो ओम पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ पर इसको स्लाइड कर सकते हैं और इसकी वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इसकी वैल्यू चेंज हो रही है, ठीक है। जैसे ही मैं स्लाइड कर रहा हूँ तो इसकी वैल्यू भी वेरी कर रही है। तो दोस्तों आपको इस सर्किट को सिमुलेट करने के लिए, रन करने के लिए आपको ऊपर एक सिंबल मिल जाता है ट्रायंगल का, एरो का। आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा रन का। आपको इस पर क्लिक करना है और इसको रन करना है। तो दोस्तों इसको मैंने रन कर दिया है। रन करने के बाद आप देख सकते हैं इस डायोड के अक्रॉस यहाँ पर एक वेवफॉर्म जनरेट हो चुकी है। तो बेसिकली ये जो डायोड है फॉरवर्ड बायस्ड में है और आप जानते हैं कि फॉरवर्ड बायस्ड में जो नेगेटिव हाफ साइकिल है वो आपकी सप्रेस हो चुकी है और पॉजिटिव हाफ साइकिल आपको यहाँ पर डिस्प्ले हो रही है। So basically this is a pulsating DC. तो दोस्तों आपने देखा कितना आसान है किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को सिमुलेट कराना, रन कराना बहुत ही आसान है इस android एप्लीकेशन के थ्रू। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको सीखने को कुछ ज़रूर मिला होगा। तो दोस्तों फ्यूचर में इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो और देखना चाहते हैं तो जल्दी से इस चैनल को Subscribe कर लें और जुड़ जाएं द अकेडमी प्लस फैमिली से। So this is all for this video. Thank you so much for watching.